Hi, I am Vidya. Stay informed with the latest from Axis Mutual Fund.
नमस्कार, मैं हूँ Vidya. Axis MF के WeeklyWisdom में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं पहले अपडेट के साथ। यूएस फेडरल रिजर्व ने हाल ही में इंटरेस्ट रेट्स में 50 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट किया है, जिससे इंटरेस्ट रेट्स अब 4.75% से 5% के रेंज में हैं। ये पहली बार है जब साल 2020 के बाद यूएस ने इंटरेस्ट रेट्स कम किए हैं। इससे इन्फ्लेशन भी नियंत्रण में आने की संभावना है और ग्लोबल लिक्विडिटी में सुधार हो सकता है। इसका भारत पर भी असर होगा, क्योंकि लोअर यूएस इंटरेस्ट रेट से इंडियन मार्केट्स में फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ सकती है, जो इक्विटी और डेट मार्केट्स के लिए फायदेमंद हो सकता है। भारत सरकार ने पेट्रोलियम क्रूड पर जो विंडफॉल टैक्स लगाया था, उसे 18 सितंबर 2024 से हटा दिया है। ये टैक्स तब लगाया गया था जब ग्लोबल प्राइसेस तेजी से बढ़ रही थीं, लेकिन अब ग्लोबल क्रूड प्राइसेस में उतार चढ़ाव के कारण इसे हटाने का फैसला लिया गया है। सरकार एनर्जी सेक्टर को स्टेबलाइज करने के लिए ये कदम उठा रही है। और अंत में एक बड़ी खबर ये है कि इंडिया ने चाइना को पीछे छोड़कर MSCI emerging markets investable market index में टॉप पोजीशन हासिल कर ली है। इस डेवलपमेंट के कारण इंडिया अब इमर्जिंग मार्केट्स में सबसे आगे है। MSCI emerging markets IMI large, mid और स्मॉल कैप स्टॉक्स को शामिल करता है, जो 24 इमर्जिंग मार्केट्स से आते हैं। ये थे इस हफ्ते के अपडेट्स। अगले हफ्ते के लिए बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।